तो hello and welcome back to my channel दोस्तों। और देखो, आज बात करने वाले हैं कि एक एएलपी लोको पायलट की लाइफ में प्रॉब्लम्स क्या क्या आता है। मतलब ऐसे बहुत लोगों को लगता है कि लोको में घूमना कूल है, रनिंग रूम में जाना कूल है, और कुछ लोग ये भी बोलते होंगे जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है कि लाइफ बहुत बेकार होता है, ज़्यादा ड्यूटी करना पड़ता है, फैमिली से दूर रहना पड़ता है और रनिंग में इधर उधर करना पड़ता है, तो ये एक प्रॉब्लम है। तो रियली मुझे क्या क्या लगता है कि प्रॉब्लम है, एक्चुअली क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में बात करते हैं। और मुझसे अच्छा कोई बता नहीं सकता क्योंकि मैं इस ड्यूटी में हूँ, मतलब वही लोग बता सकते हैं जो इस ड्यूटी में है कि रियली में उनको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो आते हैं सबसे पहले प्रॉब्लम पे। ये देखो, ये एक फील्ड ड्यूटी है और फील्ड ड्यूटी में अगर तुम सोच रहे हो कि मैं आठ घंटे जाऊं, आठ घंटे में आ जाऊं, तो फील्ड ड्यूटी में ऐसा नहीं होता है। फील्ड ड्यूटी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही यही है कि तुम जाओगे, आने का टाइम फिक्स नहीं रहेगा। और रूल क्या है, कितना देर ड्यूटी करवाया जा सकता है तुमसे, क्या क्या प्रॉब्लम्स आता है, उसके बारे में बात करते हैं। हाँ, तो एक चीज़ है अनशेड्यूल्ड ड्यूटी का। अनशेड्यूल्ड ड्यूटी मतलब क्या है कि तुमको कभी भी बुलाया जाएगा, कभी भी आओगे, कभी भी जाओगे, कोई तुम्हारा टाइम फिक्स नहीं है। नाइन टू फाइव का ड्यूटी नहीं है। और नाइन टू फाइव का ड्यूटी जो होता है वो ज़्यादातर ऑफिशियल ड्यूटी में होता है, ये ऑफिशियल तो नहीं है। तो कहने का मतलब क्या है कि एक प्रॉब्लम है, लेकिन धीरे धीरे ना आदत हो जाता है। और अनशेड्यूल्ड ड्यूटी का एक फ़ायदा भी है, फ़ायदा बता दूँ तो देखो, जो लोग हैं नाइन टू फाइव वाले वो नौ बजे सुबह जाएंगे और पाँच बजे शाम को आएंगे, उनको दिन का कोई पर्सनल काम होगा नहीं कर पाते हैं। और हम लोगों का क्या है कि मैं कभी बारह बजे आता हूँ तो मुझे सुबह छः बजे तक आराम से रहना है, तो दिन का भी काम हो जाता है, नाइट में रेस्ट भी हो जाता है। और एक फ़ायदा कि अनशेड्यूल से फ़ायदा ये है कि ज़रूरी नहीं है कि तुम सोलह घंटे में जाना ही है। जैसे शाम के पाँच बजे आए ऑफिशियल ड्यूटी में तो तुम सुबह नौ बजे जाना ही है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि कभी-कभी चौबीस घंटे तीस घंटे का भी रेस्ट मिल जाता है अगर गाड़ी नहीं हो तो। और ये मैं अपने डिवीज़न का बात कर रहा हूँ, हमारे डिवीज़न में ये एक फ़ायदा है। तो हमारे ड्यूटी में ये एक फ़ायदा है कि कभी तीस घंटे भी रेस्ट मिलता है, चौबीस घंटे भी रेस्ट मिलता है। जैसे अभी मेरा सुबह छः बजे रेस्ट क्लियर हो रहा था और मैं बारह बजे तक रूम पे बैठा हूँ, तो फ़ायदा भी है घाटा भी है। मान लो कि कभी अभी मैं एक दो बजे तक जाऊंगा तो कभी-कभी दिन में भी फैमिली के साथ टाइम मिलता है, मतलब बिना छुट्टी लिए भी दिन का काम कर सकते हो। हाँ, अनशेड्यूल्ड ड्यूटी है मेरा। जैसे अभी सुबह मैं चार बजे कॉल आता है या दो बजे रात को कॉल आता है, मैं दो घंटे पहले कॉल आता है, आधे घंटे पहले जगता हूँ, मुंह पे पानी मारता हूँ और निकल जाता हूँ। तो अब आते हैं नेक्स्ट बात पे।
तो देखो अब आते हैं नेक्स्ट बात, मतलब कि टाइमिंग। टाइमिंग मतलब क्या कि तुम्हारा ड्यूटी फिक्स नहीं है कि आठ घंटे का ही होगा, ज़्यादा भी हो जाता है। और इसका मैं एक बात बताता हूँ कि क्या है कि गाड़ी कभी फंस जाता है। जैसे कि आठ घंटे में तुम पहुँचने वाले थे, पैसेंजर गाड़ी का ज़्यादा मूवमेंट हो गया तो जा रहा है तो रुक गया गाड़ी, और आठ घंटे तुम्हारा वही हो गया। अब वहां से अगर तुमको रिलीवर भी मिलेगा तो पायलट आने में भी तुम्हारा बारह घंटे हो जाएगा, तेरह घंटे हो जाएगा, चौदह घंटे हो जाता है। और मेरा आज तक हार्डली ड्यूटी मतलब ओनली ड्यूटी ड्यूटी देखा जाए तो बारह घंटे तक हुआ है, हो जाता है। लेकिन उसका एक फायदा है, जैसे कि प्रोग्रेसिव आवर चलता है, तो प्रोग्रेसिव आवर मतलब क्या कि तुम फर्स्ट वीक में अगर ज़्यादा ड्यूटी किए हो तो सेकंड वीक में उसके हिसाब से तुमको रेस्ट मिलता है। कभी कभी अड़तालीस घंटे का भी रेस्ट मिल जाता है सेकंड वीक में। तो काम कितना भी हो, एक बार में तुमको बारह चौदह पंद्रह घंटे काम करना पड़ सकता है, लेकिन सेकंड वीक में तुमको रेस्ट मिलेगा। और वीक में एक सौ चार घंटे से ज़्यादा काम अगर तुम कराते हो तो वो ओवर टाइम में आता है, और ओवर टाइम हमारे यहाँ तो नहीं बनता है, अदर जगह बनता है। तो हाँ ये है कि कभी-कभी टाइमिंग ज़्यादा हो जाता है ड्यूटी का। हाँ तो देखो एक और प्रॉब्लम जो कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही है ये, और ये ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है मेरे हिसाब से कि यहाँ से निकले मान लो आज सुबह ग्यारह बजे दस बजे जब भी, तुमको तीस तीस घंटे फैमिली से दूर रहना पड़ता है। यहाँ से जाओगे रनिंग रूम और आठ घंटे वहाँ पे रेस्ट करोगे मिनिमम, मैक्सिमम ज़्यादा हो सकता है, कभी कभी सोलह घंटे भी हो जाता है, कभी कभी चौबीस घंटे भी हो जाता है। तो ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है कि तुम अगर एक बार रूम से निकले तो छत्तीस घंटे तक तुमको बाहर रखा जा सकता है, तुम अपने फैमिली से दूर रहोगे। रीजन क्या है इसका कि मान लो अगर तुम्हारा ट्रेन लेके इधर से गए, उस बार हर बार तुमको उधर से पायलट भेजा जाएगा, इसमें रेलवे का लॉस होता है और रेलवे अपना लॉस कराएगा नहीं, तो रनिंग रूम में तुमको रहना पड़ता है कभी कभी चौबीस घंटे, कभी सोलह घंटे, कभी आठ घंटे, और मैक्सिमम रूल है छत्तीस घंटे का। लेकिन एक फायदा है कि मतलब रनिंग रूम में अगर हो तुमको खाना बनाने का टेंशन नहीं, कुछ नहीं, बेड लगा मिलेगा, एसी रहेगा, जितने पे मन उतने पे चलाओ, गार्डन है, टहलो, जो करना है करो। तो ये फायदा है रनिंग रूम में रहने का, लेकिन ये लॉस है कि फैमिली से दूर रहना है। तो देखो एक नाइट ड्यूटी, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि रेलवे में जो भी ड्यूटी है सब में नाइट ड्यूटी है। जेई का हो गया, गार्ड का हो गया, स्टेशन मास्टर का हो गया, पॉइंट्समैन का हो गया, ट्रैकमैन का हो गया, सब में नाइट ड्यूटी है। लेकिन हमारे नाइट ड्यूटी में और उनके नाइट ड्यूटी में एक फ़र्क है कि अगर तुम एक झपकी मार लिए तो तुम्हारा नौकरी खतरे में आ जाता है, और पीछे दो हज़ार लोग हैं उनका भी जान खतरे में आ जाता है, कुछ भी हो सकता है। तुम जिम्मेवारी लेके चल रहे हो, सेफ्टी कैटेगरी के आदमी हो, तो सो नहीं सकते तुम। आराम से रनिंग रूम में जाकर सो, रूम पे सो, लेकिन ट्रेन में चलाते टाइम नहीं सो सकते। नेचर के विरुद्ध काम करते हो, और अगर तुम आईटीआई करके आए हो, डिप्लोमा करके आए हो, तो इतना पैसा अदर जगह नहीं मिलता है तुमको। बस देख लो।
तो तुमको बस इसी बात का पैसा मिलता है कि तुम नेचर के विरुद्ध काम कर रहे हो और इतना अच्छा सैलरी, चालीस पचास हजार सैलरी मिल रहा है, तो इसी बात का मिल रहा है। तो भाई पैसे इसी चीज के हैं कि night duty, unscheduled duty, timing ज्यादा, कभी-कभी आईटीआई पे इतना पैसा और जगह कहीं नहीं मिलेगा। तो समझ जाओ ये प्रॉब्लम तो है नाइट ड्यूटी का, कोई नहीं बोल सकता कि ये प्रॉब्लम नहीं है, नेचर के विरुद्ध काम करना है, लेकिन ड्यूटी ऑफ नेचर ऐसा है और इसी बात के पैसे हैं। एक लास्ट प्रॉब्लम कि रेस्ट नहीं मिलता है। मुझे लगता नहीं है कि ऐसा कुछ है, क्योंकि हर ड्यूटी में 16 घंटे का रेस्ट मिलता है, तुम्हारे ड्यूटी में भी 16 घंटे का रेस्ट मिलता है। तो रेस्ट ऐसा है कि लोगों को क्यों लगता है कि नहीं मिलता है, जैसे कि क्या होता है कि तो हम लोगों का ड्यूटी कभी भी, मैं पहले बता चुका हूँ कि अनशेड्यूल है, कभी भी साइन ऑफ होता है, कभी भी साइन ऑन होता है। तो ये एक प्रॉब्लम होता है कि सुबह तुम 6 बजे साइन ऑफ कर दिए और फिर तुमको रात के 10 बजे तक अवेलेबल हो, तो रात के जाना पड़ेगा। तो कभी-कभी दिन में रेस्ट मिलता है, कभी-कभी आधे दिन आधे रात में रेस्ट मिलता है, प्रॉपर नाइट रेस्ट नहीं मिलता है। तो इसके लिए लोगों को लगता है कि इसमें रेस्ट कम है, तो ऐसा कुछ नहीं है लाला, रेस्ट कम नहीं है, 16 घंटे रेस्ट है जो कि हर ड्यूटी में होता है। तो ये प्रॉब्लम नहीं है रेस्ट वाला, क्योंकि रेस्ट मिलता ही है 16 घंटे। और एक अच्छा बात है कि अदर ड्यूटी में जैसे जेई का हो गया, अपॉइंटमेंट का हो गया, तुमको बीच में भी बुलाया जा सकता है, लेकिन इसमें क्या है कि एक बार साइन ऑफ कर दिए तो कर दिए, 16 घंटे से पहले तुमको कोई नहीं बुलाएगा। तो ये सारी प्रॉब्लम्स थी। अगर तुमको लगता है कि ऐसा प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा, ज्वाइन नहीं करना चाहिए तो मत करो, अगर करना चाहिए तो करो। मेरा काम था बताने का, बहुत लोग पूछ रहे थे कि भैया एक बार प्रॉब्लम्स के बारे में बताइए, प्रॉब्लम्स क्या-क्या आता है। तो हाँ, इतना ही प्रॉब्लम्स आता है। और फिजिक्स के क्लास का मैं सोच रहा हूँ स्टार्ट करने, बहुत लोगों ने बोला लेकिन फ्री में नहीं, तो कितना फीस रखना चाहिए और कितना लोग ज्वाइन करने के लिए इंटरेस्टेड हैं। अगर 10, 15 या 20 लोग होंगे तो मैं स्टार्ट करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा। तो चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अब किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अलविदा, सब खैर, अपना ख्याल रखो।